Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. इस लुक को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ Alps Goodness का कुकुम्बर टोनर। इस टोनर में कुकुम्बर है तो ये हमारे फेस को ब्राइटन अप करने के साथ साथ हमारी स्किन को टाइटन भी करने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का रोज़ हिप सीरम। ये वाला सीरम हमारे फेस पे ग्लो लाता है, साथ ही हमारी स्किन को स्मूथ बनाता है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ प्लम का नाइट जेल। ये बहुत ही अच्छा वाला मॉइस्चराइज़र है, ये जेल फॉर्म में है। मैं यहाँ पे night wedding guest makeup look create कर रही हूँ, that's why मैंने यहाँ पे नाइट क्रीम का यूज़ किया है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ Blue heaven का फ्लॉलेस Primer. ये सिलिकॉन बेस्ड Primer है, ये हमारे स्किन के ओपन पोर्स को ब्लर आउट करने में काफ़ी हेल्प करता है। इसे सबसे पहले मैं टी जोन पे फोकस करते हुए अप्लाई कर रही हूँ एंड then बचे हुए प्रोडक्ट को मैं अपने पूरे ऑल ओवर फेस पे अप्लाई कर लूँगी। मैं यूज़ कर रही हूँ मेबेलिन का फिट मी फाउंडेशन, जिसमें मेरा जो शेड है वो है वार्म न्यूड। ये वाला foundation oily normal combinational skin वालों के लिए बहुत ही अच्छा वाला फाउंडेशन है। सबसे पहले मैं डॉट डॉट करके इसे अपने ऑल ओवर फेस पे अप्लाई कर लूँगी and then damp beauty blender की हेल्प से इसे अच्छे से अपने फेस के ऊपर ऑल ओवर स्प्रेड कर दूँगी। ब्लेंडिंग का प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने अपने फेस पे अच्छे से फाउंडेशन को ब्लेंड कर लिया ना तो आपका फाउंडेशन कभी भी ऐसे केकी केकी फील नहीं होगा और लॉन्ग लास्टिंग भी बनेगा। नेक एरिया एंड जो ईयर्स का होता है एरिया, वहाँ पे फाउंडेशन लगाना कभी भी मत भूलिएगा। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ Swiss Beauty का Concealer, जिसमें मेरा शेड है ज़ीरो फोर। ये रीजनेबल प्राइस के अंदर बहुत ही अच्छा वाला Concealer है। ये आपको डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में आराम से कहीं भी मिल जाएगा। लोकल मार्केट से थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ेगा, बट अगर आप ऑनलाइन ट्राई करो ना तो आपको बहुत ही अच्छे डिस्काउंट में रिसीव हो जाएगा। मुझे हल्के फुल्के से ना डार्क सर्कल्स हैं तो मैं इसे अपने आइज़ अराउंड एरिया पे लगाऊंगी। मेरे माउथ अराउंड थोड़ी सी पिगमेंटेशन है तो मैं वहाँ पे भी इसे अप्लाई करूँगी एंड जिस पॉइंट पर मैंने हाईलाइट करना है वहाँ पे भी मैं Concealer को अप्लाई कर लूँगी and then same beauty blender से मैं इसे भी अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी अपने ऑल ओवर फेस के ऊपर। नेक्स्ट जो प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ वो है एन वाई बे की लिक्विड लिपस्टिक। इसमें जो मेरा शेड है वो पिंक है and you can see the shade. इसे मैं एज अ ब्लशर यूज़ कर रही हूँ। ये बहुत जल्दी मैट नहीं होता है, so that's why you can use it as a blusher. और ये वाली लिपस्टिक भी आपको बहुत ही डिस्काउंट प्राइस में पर्पल से या अमेज़न के अंदर मिल जाएगी। I think मैंने इसे सौ या डेढ़ सौ के बीच में परचेज़ किया था। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ मेबेलिन का फिट मी कॉम्पैक्ट। ये वाला रीजनेबल प्राइस के अंदर बहुत ही अच्छा वाला कॉम्पैक्ट है। ये मुझे सौ डेढ़ सौ के अराउंड I think मिल गया था। काफ़ी पिगमेंटेड है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ जैकलिन हिन की eyeshadow Pallete. ये वाली मेरे पास ओरिजिनल eyeshadow Pallete नहीं है, ये वाली ड्यूप है जिसे मैंने अमेज़न से I think 300 या 350 के अंदर परचेज़ किया था। सबसे पहले मैंने इसमें लिया है ब्राउन शेड, जिसे मैं अपने आई लिड के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। दोनों आइज़ पे मैं अच्छे से इसे अप्लाई कर दूंगी एंड then मैं यहाँ पे लूँगी ऑरेंजिश एंड रेड सा शेड, जिसे मैं अपनी क्रीज लाइन के ऊपर अप्लाई करूँगी और अच्छे से ब्लेंड करूँगी। इससे ना एक अच्छा सा स्मोकी सा लुक क्रिएट हो जाएगा।
नेक्स्ट मैं ले रही हूँ गोल्डन ग्लिटर, जिसे मैं अपनी आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ। ओनली सेंटर सेंटर के अंदर अप्लाई कर रही हूँ, ज़्यादा अप्लाई नहीं कर रही हूँ मैं। ये eyeshadow Pallete भी मैंने लोकल मार्केट से लिया था, तो मैं लिंक आपको नहीं दे सकती हूँ। ये मैंने काफ़ी सस्ते में ले ली थी, दो ढाई सौ के अराउंड मैंने I think ले ली थी। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ आईलाइनर, ये भी मैंने लोकल मार्केट से ही लिया था, I think डेढ़ सौ के अंदर, तो इसका भी लिंक मैं आपको नहीं दे सकती, बट ये बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है, बहुत ही अच्छा वाला आईलाइनर लगा ये वाला मुझे, एकदम ना जेड ब्लैक शेड के अंदर है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ प्लम का NaturStudio Kajal, जिसे मैं अपने वाटर लाइन के ऊपर अप्लाई कर लूँगी अच्छे से। नेक्स्ट मैं ब्राउन एंड रेड शेड को मिक्स करके अपने लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर दूंगी, जिससे एक अच्छा सा ना स्मोकी सा लुक क्रिएट हो जाएगा। नेक्स्ट ये वाला मेरे पास ना वेगा का आई लैश कर्लर है, जिसे मैं अपनी आई लैशेज़ को अच्छे से कर्ल कर लूँगी। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का यहाँ पे मस्कारा। ये बहुत ज़्यादा अच्छा तो मैं नहीं कहूँगी, बट रीजनेबल प्राइस में ये काफ़ी अच्छा मस्कारा है। दो सौ के बीच में ये I think मुझे डेढ़ सौ से दो सौ में मिल गया था। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी की आई आईब्रो पैलेट, इसमें से मैंने लिया है ब्राउन शेड। ये eyeshadow palette, sorry eyebrow palette मुझे बहुत ही अच्छी लगी थी, काफ़ी पिगमेंटेड है, आईब्रो को बहुत ही अच्छा लुक देती है। इसके साथ में एक छोटा सा ब्रश भी आता है जो कि आपको अप्लाई करने में बहुत ही ईजी रहता है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ शुगर की ये फेस पैलेट, जिसमें आपको ब्लश, हाइलाइटर एंड कॉन्टोर तीनों चीज़ें मिल जाती हैं। यहाँ पे मैं अपने फेस के ऊपर थोड़ा सा हल्का सा कॉन्टोरिंग कर रही हूँ, सॉरी ब्रॉन्जिंग कर रही हूँ। ज़्यादा मुझे शेडो नहीं चाहिए था, इसलिए मैंने ज़्यादा हेवी कॉन्टोरिंग नहीं की यहाँ पे। ये तो बहुत, शुगर का तो क्या कहना, ये तो बहुत ही अच्छी वाली पैलेट है। तो अगर थोड़ा सा आप एक्सपेंसिव ले सकते हो तो ये वाला ज़रूर ट्राई कीजिए। इसमें आपको तीनों के तीनों एक ही पैलेट में मिल जाते हैं। नेक्स्ट मैं सेम पैलेट में से ब्लशर भी यूज़ कर रही हूँ एंड then same palette से मैं अपने हाईलाइटेड पॉइंट पे भी हाईलाइटर को अच्छे से अप्लाई करूँगी। यहाँ पे मैंने दो बार ब्लश इसलिए अप्लाई किया है क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा ना डार्क शेड का ब्लशर था नहीं, तो हल्का सा ना मुझे डार्क शेड चाहिए था ब्लशर के अंदर, तो मैंने दो बार ब्लशर को अप्लाई किया। आप सिंगल टाइम भी यूज़ कर सकते हो, या तो पाउडर ब्लश यूज़ कर लीजिए, या तो जिस तरह से मैंने लिपस्टिक से क्रीम ब्लश को बनाया उस तरह से भी आप यूज़ कर सकते हो। जैसे आपको अच्छा लगे आप कर सकते हो। You can see highlighter लगाने के बाद कितना ज़्यादा you know face पे ग्लो और लुक ही चेंज हो जाता है। लास्ट लुक तो लिपस्टिक लगाने के बाद आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा आने वाला है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी की रेड शेड की लिपस्टिक। ये तो बहुत ही अच्छी वाली लिपस्टिक है, मतलब बहुत क्रीमी है, मैट भी हो जाती है, काफ़ी अच्छी लिपस्टिक। ये वाली लिपस्टिक बहुत ज़्यादा you know mat नहीं होती है, बट अगर आपको इसको प्रॉपर मैट बनाना है तो आप हल्का सा लूज़ पाउडर लगाइए एंड then तीन से चार कोट लिपस्टिक अप्लाई कर लीजिए, आपको बहुत ही अच्छा मैट फिनिश इसमें मिल जाएगा। You can see मेरा फाइनल लुक। मैं रेडी हूँ पार्टी में जाने के लिए। अगर आपको ये वाला लुक पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thanks for watching, bye bye.